नमस्कार स्टूडेंट्स, कक्षा नौ विषय-हिन्दी गद्य है निर्भय बनो भाग दो। स्टूडेंट्स, भाग एक में हमने देखा था कि प्रियोदा जो था वो वो और उसकी टोली अच्छे अच्छे कार्य कर रहे हैं। रविवार के दिन वो लोग संन्यासी आश्रम के लिए मुट्ठियाँ वसूलते हैं। फिर उनका दल जो है, उनका जो समूह है, वो किसी बीमार की सेवा करने के लिए भी जाते हैं। तो ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे कार्य प्रियोदा और उसकी टीम कर रही है। तो मोना मनमोहन उनके टीम में शामिल हो गया है। और हमने देखा भी था कि लोगों ने मोना से गाना भी सुना था। और उनका एक सदस्य है सूरज, सूर्य नारायण, लेकिन लोग उसको सूरज पहलवान कहते हैं। वो हर रोज सौ दंड बैठक करता है और अपनी टीम में तैरना सिखाने का काम सूरज का ही है। तो आइए अब देखते हैं हम भाग दो। सूरज पश्चिम की ओर झुक गया। बालूचौर पर लाली उतर आई। परमान की धारा पर डूबते हुए सूरज की अंतिम किरण झिलमिलाई। पखेरु दल बांध कर बांसवन की ओर लौटने लगे। प्रियोदा के दल के सभी सदस्य पंक्ति बाँध कर लौटे। पुल के पास एक गाड़ीवान तन्मय होकर गीत गा रहा था। भोला गरीबक दिन पहिया, हरब भोला गरीबक दिन। सूरज ने भी उसी सुर में सुर मिलाकर गाना शुरू किया। एकटा जेठ लोटा छल, बेटा छल तीन पनिया, पिबत काल लोटा ले लक्षिन। तभी कृत्यानंद झा ने कहा कि विद्यापति की लाचारी है लाचारी, ट्रॉय ट्रॉय। यानी अब क्या कहते हैं भाग दो में कि सूरज पश्चिम की ओर झुक गया। अभी जब मैंने जब सूर्य नारायण की बात की थी तो वो प्रियोदा के टीम के एक सदस्य का नाम था सूरज पहलवान। लेकिन अब जो बात करें सूरज पश्चिम की ओर झुक गया तो आसमान में जो सुबह सुबह जिसके जरिए होती है वो वाला सूरज। और कहते हैं कि बालूचर पर लाली उतर आई। बालू बालू शब्द का अर्थ होती है रेत, और बालूचर यानी नदी के किनारे की जो रेतीला भाग है उसे कहते हैं बालूचर। तो यहाँ पर परमान नदी है, उसके पास में जो रेतीला भाग है उसे कहते हैं बालूचर। परमान की धारा पर डूबते हुए सूरज की अंतिम किरण झील मिलाई। अब शाम होने का समय है तो परमान नदी में के पानी में जो पानी हिलता है उसमें सूरज की लाल लाल किरणें हिलने लगती है और पखेरु दल बांध कर बांसवन की ओर लौट रहे हैं। पखेरु यानी पंछी और दल बांधकर यानी समूह बनाकर, अपना ग्रुप बनाकर बांसवन की ओर लौटने लगे, क्योंकि बांसवन में ही उनका घोंसला है, उनका घर है। तो अब शाम होने पर हम देखते हैं कि जितने भी पंछी है वो अपने घोंसले में चले जाते हैं।
प्रियोदा के दल के सभी सदस्य पंक्ति बाँध कर लौटे। पुल के पास एक गाड़ीवान तन्मय होकर गीत गा रहा था। ये जो गाड़ीवान था, वो कृत्यानंद झा था और वो एक गाना गा रहा था कि भोला गरीबक दिन पहिया, हरब भोला गरीबक दिन। तो ये सूरज पहलवान है, उसने भी उसी सुर में सुर मिलाकर उसका अधूरा गाना है वो पूरा किया कि एकटा जे लोटा छल, बेटा छल तीन पनिया, पिबत काल लोटा लेलक लेलक छिन। तो ये गाड़ीवान तन्मय होकर गाना गा रहा था। तन्मय यानी मंत्र मुग्ध होकर, यानी तल्लीन होकर गाना गा रहा था। तल्लीन होकर ये गाना गा रहा था। तो उस सूरज ने भी उसी सुर में सुर मिलाया। तभी ये गाड़ीवान जो कृत्यानंद झा था, उसने कहा, विद्यापति की लाचारी है। ये विद्यापति कौन है? तो मैथिली भाषा के एक प्रसिद्ध कवि है और कहते हैं कि उनकी लाचारी है। लाचारी यानी वहाँ पर, यहाँ पर मजबूरी नहीं, लेकिन लाचारी का अर्थ होता है लोकगीत। तो विद्यापति जी ने लिखा हुआ एक लोकगीत है। तभी बालूचर के उस पार किसी ने फायर किया। एक पखेरु बालू पर गिरकर छटपटाने लगा। उसको जोड़ा विकल होकर बहुत देर तक रोता रहा। मटमैले अंधकार में एक अर्दलीनुमी आदमी दौड़ा हुआ आया और मरी हुई चिड़िया के डेने पकड़कर चिल्लाया, मिल गया हुजूर, मिल गया हुजूर। अब क्या हुआ? ये लोग जा रहे थे, कुछ गाने भी गा रहे थे। तभी बालूचर पर यानी रेतीले भाग पे ऊपर किसी ने फायर किया, बंदूक से गोली चला दी। एक पखेरु यानी एक पंछी, उसको गोली लग गई है। अब वो बालों पर यानी रेत पर गिर गया है और छटपटाने लगा है। उसका जोड़ा विकल होकर बहुत देर तक रोता रहा। उसका जो जोड़ा था, जैसे हमारे स्त्री पुरुष रहते हैं, इसी तरह पंछियों में भी नर मादा रहते हैं। तो उनका जो पूरा दल था वो अब विकल होकर यानी विरह में बहुत देर तक रोता रहा है। तभी मट मेले अंधकार में, यानी अब शाम होने का समय है, इसी अंधकार में तभी इब्राहिम बोला, सब डिप्टी साहब का अर्दली है, यानी सब डिप्टी साहब है उसका अर्दली है, उनका नौकर है। साला भारी खचड़ा है, यानी खचड़ा यानी एक मूर्ख जैसा, कढंगी जिसे हम कहते हैं, जिसमें किस तरह का रहना उस तरह के ढंग नहीं रहते, यानी मूर्ख जैसा इंसान है। प्रियोदा के मुंह से अचानक निकला हॉल्ट। क्यों ऐसा सब हॉल्ट शब्द निकला? क्योंकि इब्राहिम ने अभी साला शब्द का प्रयोग किया है कि साला भारी कचरा है। तभी प्रियोदा के मुंह से अचानक निकला हॉल्ट, यानी आप अपने आप के ऊपर काबू में रहो, ऐसा शब्द मत बोलो, यानी इसका अर्थ ऐसा है।
अपने आप को संभालो। तभी इब्राहिम को अपनी गलती का एहसास हुआ। दल का नियम ही कोई सदस्य किसी किस्म का अपशब्द या गाली मुँह से नहीं निकालेगा। यहाँ पर इब्राहिम से गलती हो गई है, उसने कह दिया उस अर्दली को कि साला भारी खचड़ा है, लेकिन ये साला ऐसा शब्द प्रयोग करना उचित नहीं है। इब्राहिम ने तुरंत सिर झुकाकर दल के नायक प्रियोदा और सदस्य से माफ़ी मांगी और फिर अब अपनी अपनी सफ़ाई दे रहा है। बात यह है कि साले ने अब वापस जो बता रहा है कि साला ने पंछी को मार दिया, ऐसा कुछ बताना जा रहा है, तभी उसके मुँह से दूसरी बार साले शब्द का प्रयोग हो गया। सभी हंसे। प्रियोदा ने गंभीर होकर कहा, इब्राहिम, यह तुम्हारी आठवीं गलती है। दसवीं होते ही हम तुम्हें साथ नहीं रख, नहीं रहेंगे। हम तुम्हारे साथ नहीं रहेंगे। यानी कहने का अर्थ क्या था कि प्रियोदा का जो समूह है, उसमें एक नियम है कि कोई भी सदस्य का कोई भी व्यक्ति किसी को किसी भी प्रकार की गाली नहीं बोलेगा या अपशब्द नहीं बोलेगा। अगर दस गलती कर देता है वो तो उसे अपनी टीम से निकाल देते हैं। तो अभी जो इब्राहिम है, उसने आठ बार गलती कर दी है। अब उसे चुनौती दे रहे हैं कि दस गलती होने तक हम तुम्हारे, तुम, तुम्हारे साथ नहीं रहेंगे। इब्राहिम ने पूछा, लेकिन सरकारी अफसरों को गाली देने में हमें क्या हर्ज है? यानी हर्ज यानी तकलीफ़। बताते हैं कि सरकारी अफसरों को गाली देने में क्या तकलीफ़ है? तभी प्रियोदा कहता है कि तुम्हारा मुँह खराब होगा, उनका कुछ भी नहीं बिगड़ेगा, मगर वे जो गाली देते हैं उनका क्या? इब्राहिम वापस दलील करता है, वे ही क्यों, बहुत सारे लोग गाली बकते हैं। तभी कहता है, नहीं प्रियोदा, आप इब्राहिम को नहीं समझा सकेंगे। यह महीन बात देरी से बूझता है। महीन यानी सूक्ष्म बात, जब कुछ समझने लायक जो बात रहती है, सूक्ष्म बात, उसे कहते हैं महीन बात। तो कहते हैं कि इब्राहिम महीन बात देरी से बूझता है, यानी उसको कुछ देर से समझ में आती है कि नहीं, कहने का अर्थ ऐसा था, ऐसा नहीं, ऐसा था। हम भी कभी-कभी कुछ बात समझ नहीं सकते, यानी बूझना। तो कहते हैं कि यह महीन बात देरी से बूझता है, यानी सूक्ष्म बात देरी से समझता है। मैं समझा देता हूँ, देखो इब्राहिम, यदि क्लब का मेंबर रहना है तो उसके रूल्स को मानना होगा। अब ये पूरा कालू समझा रहा है कि क्लब जो उनकी जो टीम है, उसका मेंबर रहना है तो उसका जो नियम है, रूल्स है, उसको तो मानना होगा। नियम ये कि कोई सदस्य आपस में बातचीत बातचीत के सिलसिले में किसी भी कोई खराब शब्द नहीं बोलेगा। जानते ही हो ना, बस बात खत्म। यानी कहने का अर्थ क्या है कि आप जानते ही हो ना, यानी अब आपको कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो प्रश्न में आप देखते रहे, देख रहे हो, जानते हो न, तो न का अर्थ है कि आप जानते ही हो, उस बात का आप समर्थन कर रहे हो, बस बात खत्म। सहुआइन धर्मशाला के पास आकर सभी ने एक दूसरे से विदा ली। कालू ने कहा, मोना तू रास्ते में डरेगा, मैं जानता हूँ, चल मैं पहुँचा देता हूँ। यानी एक दूसरे से बातचीत हो गई है, शाम भी हो गई है, अब एक दूसरे, सभी लोग एक दूसरे से विदा लेकर अपने अपने घर जा रहे हैं। प्रियोदा ने कहा, क्या मोना डरता है? क्योंकि कालू ने बताया था कि मैं मोना को छोड़ देता हूँ। तभी प्रियोदा को लगा कि क्या मोना डरता है? मोना डरता है, मैं उसे पहुंचा दूंगा, तो घर जा कालू। अब कालू जो छोड़ने जा रहा था मोना को, लेकिन प्रियोदा ने कहा, कालू तू अपने घर जा, मैं मोना को छोड़ दूंगा। रास्ते में प्रियोदा चुप रहे। एक सुनी जगह आकर रुक गए। सड़क के दोनों ओर बड़े बड़े पीपल के पेड़ हैं। दोनों ओर बहुत दूर तक खंडहर और मैदान है। पास के एक उजड़े हुए मकान की ओर इशारा करते हुए प्रियोदा ने कहा, जानते हो, इस घर में कभी मुर्दों की चीड़ फाड़ होती थी। पोस्टमार्टम हाउस था वह। यानी अब प्रियोदा उसकी परीक्षा ले रहा है कि उसको घर छोड़ने गया, कालू जाने वाला था उसको घर छोड़ने मोना को, लेकिन अब प्रियोदा कहता है कि नहीं मैं छोड़ देता हूँ। तो एक सुनसान स्थान पर जाता है और एक मकान, खंडेर मकान बताता है और कहते हैं कि ये पोस्टमार्टम हाउस है। पोस्टमार्टम हाउस यानी मरे हुए इंसान यानी मुर्दों की चीर फाड़ होती है और दोनों ओर पीपल के पेड़ है। ऐसे सुनसान जगह पर यह बताकर कहता है कि ये पोस्टमार्टम हाउस था। इसलिए लोगों को डर है कि आसपास के पेड़ों पर भूत पिशाच किल किल करते रहते हैं। मैदान में प्रेतनियाँ नाचती है, यानी भूत पिशाच किल किला रहते हैं, यानी चिल्लाते हैं। मैदान में प्रेतनियाँ नाचती है संतालिया की तरह झुंड बांधकर। संतालिया यानी एक प्रकार की जाति है, आदिवासी जाति आती है, इसी तरह एक संतालिया जाति है। तो बताते हैं कि जिस तरह संतालिया जाति के लोग झुंड बांधकर हू हू करते हैं, इसी तरह प्रेतनियाँ भी मैदान में हू हू करती है।
क्यों, अब डरने लगा? ऐसा प्रियोदा ने मोना से कहा। अकेले यहाँ आ सकते हो? तब मोना ने कहा, जी नहीं। प्रियोदा हंसे और बोले, देख मोना, भूत प्रेत ऐसे आदमी को कभी कभी नहीं तंग करता। जो दस काम करता हो, तुम्हारी उम्र में मैं भी डरता था। मेरे गुरु महाराज ने मुझे हंसकर कहा कि दस का काम करने वाला तो खुद भूत होता है, उसको भूत प्रेत क्या कर सकता है। चलो शुरू करो वो गाना, राम रहीम न जुदा करो भाई दिल को सच्चा रखना जी, वो वाला गाना। यानी अब प्रियोदा उसको समझाता है कि तुम्हें भूत वगैरह से डरने की ज़रूरत नहीं है। पहले तो उससे परीक्षा लेने के लिए कहा कि ये पोस्टमार्टम हाउस है, यहाँ पर प्रेतनियाँ नाचती है संतालियों की तरह और भूत भी किलकिला करते हैं। लेकिन जब डरने लगा तो कहते हैं कि तुम डरते हो कि नहीं, कहीं झूठ तो नहीं बोलते। तब प्रियोदा ने समझाया कि भूत लोग ऐसे आदमी को कुछ भी नहीं करते जो दस काम करते हो। यानी दस काम, यानी यहाँ पर संख्या है, यानी हम एक ही काम लेकर बैठना नहीं है, सिर्फ पढ़ाई ही करना अर्थात घर के भी कुछ काम करना, यानी उनका दल तो है वो सभी तरह के काम करते हैं, लोगों की सेवा करते हैं, पढ़ाई भी करते हैं, संन्यासी आश्रम के लिए मुठ्ठियाँ भी वसूलते हैं और कुछ न कुछ कार्य करते हैं, यानी दस कार्य करते हैं, कोई एक काम लेकर नहीं बैठे। तो प्रियोदा के गुरु महाराज ने बताया था कि जो दस काम करता है वह खुद भूत होता है और भूत उसको कुछ नहीं करते। तभी उसका डर भगाने के लिए प्रियोदा ने उससे वो वाला गाना गाना सुनने की इच्छा की थी कि जब आगे तुमने गाया था राम रहीम ने जुदा करो, वो वाला गाना सुनने की इच्छा की। चलो शुरू करो वो गाना, राम रहीम ने जुदा करो भाई दिल को सच्चा रखना जी। तभी मोना मनमोहन गाने लगा, राम रहीम न जुदा करो भाई दिल को सच्चा रखना जी। और यहाँ पर ये जो मोना का जो डर था वो दूर हो गया। पहले तो वो भयभीत था, लेकिन अब भय नहीं है। सचमुच ऐसे प्रियोदा जैसे लोग हमें भी मिल जाए तो सभी लोग निर्भय बन जाए। तो यहाँ पर एक छोटी सी कहानी के द्वारा फणीश्वरनाथ रेणु ने भी हमें निर्भय बनने का संदेश दिया है। तो यहाँ पर ये गद्य है, निर्भय बनो। खास ध्यान रखना है कि ये उपन्यास कितने चौराहे के सातवें प्रकरण से लिया गया है और यहाँ पर ये उपन्यास अंश पूर्ण होता है। आप भी निर्भय बन जाइए। अस्तु।